आज हम देखेंगे कि CPA Marketing करने का सही तरीका क्या होता है और क्या क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब भी आप CPA marketing करना start करो तो पूरा आज आपको एक तुम detail में बता हूँ हो तो चलते हैं अपनी computer की screen पर तो अगर channel को subscribe नहीं करा है तो अभी कर लो तो बिना किसी तरी के शुरू करते हैं दोस्तों अब हम आगे अपनी computer की screen पर तो सबसे पहले बात करते हैं कि CPA marketing करने का सही तरीका क्या होता है और क्या-क्या चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए जब भी आप CPA marketing करना start कर रहे हो तो तो जो सबसे पहली चीज़ें वो ये है कि आपको हमेशा एक category पर पहले focus करना है आपको एक niche पर पहले focus करना है काफी सारी लोग मैंने देखा है कि जब भी वो CPA marketing करना start करते हैं तो वो क्या करते है कि कोई offer choose करते है वो make money online category से होता है कोई offer choose करते है वो dating category से होता है कोई offer choose करते है वो keto offer होता है या fat loss category से होता है कि वहां पर जो भी content है वो कैसे काम करता है ताकि जब भी आप अपनी ads create करो, आप अपना landing page create करो, angles create करो, तब आपके लिए थोड़ा easy हो, अगर आप एक तुम complete beginner हो, आपको कोई भी चीज नहीं बताया भी, किसी भी category के बारे में आपको knowledge नहीं है, तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप survey offer जो category होती है, उससे शुरुआत करो, because वहां पर जो offers होते हैं, वो easy होते हैं, और उन पर जो conversions हैं, वो भी जल्दी आते हैं, ठीक है, जो दूसरी चीज है, वो ये है कि आपको हमेशा, एक traffic source पे ही focus करना है, काफी सारी लोग मैंने देखा है कि जब वो start करते हैं, तो शुरू करते हैं, वो लोग facebook ad से, ठीक है, facebook ad पर कुछ times तक offer रन करते हैं, जब facebook ad पर उनको traffic नहीं आता है, या facebook ad पर उनको result नहीं आते, तो लोग bing ad पे shift हो जाते हैं, बिंग आड़ पे थोड़े टाइम तक offer run करते हैं एक दो offer run करते हैं एक दो week run करते हैं जब वहाँ पर बिंग को result नहीं आते तो फिर वो लो Google आड़ पे shift हो जाते हैं उसके बाद माली जिए किसी ने उनको बता दिया क्या करने से कैसा होता है तब आप दूसरे दूसरे traffic sources को try कर सकते हो और same जो चीज है वो category या niche के साथ भी है अगर आप dating offer यूज़ कर रहे हो आप keto offer भी यूज़ कर रहे हो आप make money offer भी यूज़ कर रहे हो तब आपको कभी भी result नहीं आने वाले आपको एक category यूज़ करने है जब आप वहाँ पे सारे offers run कर लो आपको पता हो कि इस category में जो offer है वो कैसे run होते हैं तब आप दूसरी दूसरी categories जो हैं वो try कर सकते हो अगर आप एक offer से दूसरे offer दूसरे से तीसरे offer जंप करते रहोगे तो मैं आपको 100% बोलता हूँ कि कभी वे आपको results नहीं आने वाले example के लिए जब हमारे school में exams होते थे तो अगर हम लोग हर subject को मालीजे 5 minute पढ़ें एक subject को 5 minute पढ़ा फिर उसमें मजा नहीं आया उसमें कुछ समझ नहीं आया दूसरा subject पढ़ें दूसरे में भी कुछ समझ नहीं आया फिर तीसरा पढ़ें फिर चौथा पढ़ें अगर हम ऐसे ही करेंगे तो हमारे जो सारे subject हैं वो छूट जाएंगे तो हम लोग एक subject को पढ़ते थे फिर दूसरे को फिर तीसरे को अच्छे थे पढ़ते थे और जब वहाँ पर उनको results नहीं आते वो CP offer अच्छा नहीं होता है तो वो लोग demotivated हो जाते हैं तो आपको ऐसा नहीं करना आपको at least 3-4 CP offers लेने हैं और उनको same time पर आपको run करना है सभी को ठीक है तो मान लिजए कि आपने 4 offers लिया और जो 4 offer था वो अच्छे convert हुए ठीक है तो यह आपको कैसे बता चलेगा जब आप ज़्यादा offers एक साथ run करोगे अगर मान लिजए कि मैं पहला offer ही run करता और पहला offer मेरा अच्छा नहीं होता तो मैं demotivated हो जाता कि मेरा तो खराब हो गया मुझे तो result नहीं आया और पाइंचांस अगर मैंने 3 offer भी run करा होता तो वहाँ भी मुझे result नहीं आते तो मेरे जो पहले के 2 offer है वो खराब चलेगा अब मैं बहुत जादा demotivated हो जाता इसलिए आपको at least 3-4 offers से शुरुआत करने चाहिए हो सकता है कि जो आपके 4 offers हो वो 4 हो बहुत अच्छे चले और ये भी हो सकता है कि जो 4 हो उनमें से सिर्फ 1 offer अच्छे चले बाकि जो 3 offers हो बहुत जादा बेकार हो एक चीज़ मैं यहाँ पर और add करना चाहता हूँ कि काफी सारे लोग मैंने देखा है कि जब वो start करते है तो वो direct linking पर focus करते है direct linking जो method है वो काफी है जादा अच्छा method है वहाँ पर जो आपको time required होता है वो भी कम required होता है लेगिन वहाँ पर जो आपको profit मिलेगा ना वो भी बहुत ही जादा कम होगा because जो भी CP offers होते हैं उनकी कुछ time limit होती है जिस time तक वो लोग run करते हैं ठीक है तो हो सकता है जो आप CP offer run कर रहे हो वो सिर्फ 6 महिने के लिए valid है या एक साल के लिए valid है ठीक है तो जो भी campaign आप use कर रहे हो उस offer को run करने के लिए वो campaign भी 6 या एक साल तक ही चलेगा ठीक है तो मैं आपको suggest करूँगा कि जब भी आप start कर रहे हो तो आप direct linking से भले शुरू कर लो because direct linking में आपको जो results होते हैं वो जल्दी देखने को मिलते है as compared to जो बाकी method होते है तो direct linking से आप शुरूआत कर लो जब आप direct linking में अच्छा करने लग जाओ आप वहाँ पे आप जादा revenue generate करने लग जाओ तब उसके बाद आप list building पे focus करो list building मतलब क्या होता है list building मतलब होता है कि आप email marketing के तुरू अपने offers को promote करना शुरू करो अपनी email list create करो because उससे आप एक long term business create करोगे जिसको आप 5 साल 10 साल तक use कर सकते हो because जब आप list building पे focus करोगे तो आपके पास email list create हो जाएगी और जब आपके पास logo का email होगा तब आप उन emails को बार बार दूसरे दूसरे offers भे सकते हो तो चाहे कोई भी offer 6 महीने बाद भी बंद हो जाए तब भी आपको जादा फरक नहीं पड़ेगा ठीक है तो पहले आप direct linking method से शुरू करो उसके बाद आप list building method पे shift हो ठीक है तो जो सबसे important चीज़ हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं जब भी आप CPA marketing कर रहे हो कि आपको एक category चूज करनी है एक niche चूज करनी है जिसको आप promote करना जाते हो एक traffic source चूज करना है जिसके थूँ आप promote करना जाते हो और आपको उसी पे focus करना है आपको दूसरे traffic source पे shift नहीं करना है जो तीसरी चीज़ है वो यह है कि आपको तीन से चार at least offers लेने है उस category के और उनका promotion एक time पे आपको शुरू करना है और जो last चीज़ है वो यह है कि direct linking method पे जब आप अच्छा करने लग जाओ उसके बाद आपको list building method पे focus करना है जो ultimate results जो आते हैं वो list building method पे आते हैं वहाँ पर आपको जो skills required है वो थोड़ी जादा है विकाद आपको एक अच्छा landing page, opting page create करना आना चाहिए आपको email marketing specifically आने चाहिए लेकिन जो आपको वहाँ बर profit मिलेगा वो बहुत जादा मिलेगा और जो business create होगा वो भी काफी जादा लंबे time के लिए होगा तो दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो लाइक कर देना और या नगर नहीं पसंद आई है तो dislike भी कर देना और कोई डाउन हो तो नीचियो comment में पूछ लेना तो बबाए, take care